Dubai में drone के जरिए कृत्रिम बारिश के बाद पूरी दुनिया में नई बहस शुरू हो गई है। बाढ़, सूखा, गर्मी और प्रदूषण जैसी समस्या से लड़ने में कृत्रिम बारिश को एक कारगर हथियार के रूप में देखा जा रहा है। हालांकि भारत समेत कई देश कई बार कृत्रिम बारिश करा चुके हैं, लेकिन Dubai ने जिस drone तकनीक का इस्तेमाल करके बरसात कराई वह कई मायने में खास है। कृत्रिम बारिश का आधार cloudseeding की प्रक्रिया है, जो काफ़ी महंगी होती है। एक आकलन के मुताबिक वन स्क्वायर फीट बारिश करने की लागत करीब फिफ्टीन थाउजेंड रुपये आती है। भारत में कर्नाटक सरकार ने दो साल तक cloudseeding प्रोजेक्ट पर काम किया, जिसकी लागत करीब 89 करोड़ रुपए आई। पुरानी तकनीक के तहत वायुमंडल में हेलीकॉप्टर या विमानों के जरिए कुछ रसायन जैसे सिल्वर आयोडाइड, पोटेशियम आयोडाइड और ड्राई आइस के कणों का छिड़काव करते हैं। ये कण हवा में मौजूद पानी के बाष्प को आकर्षित करके बादल बनाते हैं, जिससे बारिश होती है। Dubai ने cloudseeding के लिए नया तरीका अपनाया है। इसके तहत बिजली का करंट देकर बादलों को आवेशित किया जाता है। यह तकनीक परंपरागत विधि के मुकाबले हरित विकल्प मानी जाती है। इसके तहत बादल बनाने के लिए बैटरी संचालित drone के जरिए विद्युत आवेश का इस्तेमाल कर cloudseeding करते हैं। विमान के जरिए भी यह काम हो सकता है, लेकिन बैटरी चलित drone अधिक पर्यावरण हितैषी होते हैं। इस तकनीक को विकसित करने का श्रेय यूनिवर्सिटी ऑफ रीडिंग को जाता है, जो ईयर 2017 से इस तकनीक पर काम कर रही है। रासायनिक कणों के छिड़काव, बादल बनने और फिर बारिश होना सब कुछ मिनटों का खेल है। आमतौर पर 30 मिनट का समय लगता है। हालांकि बारिश होने की समयावधि इस समय पर निर्भर करती है कि कणों का छिड़काव वायुमंडल की किस सतह पर किया गया है। चीन ने ईयर 2008 में बीजिंग में आयोजित ओलंपिक खेलों के दौरान बारिश की आशंका को दूर करने के लिए cloudseeding का इस्तेमाल किया। इसके लिए आसमान में केमिकल युक्त रॉकेट दागा गया ताकि खेल शुरू होने से पहले ही बारिश करा ली जाए, ताकि बाद में बारिश ना हो। संयुक्त अरब अमीरात के शहर Dubai में गर्मी के दिनों में टेम्परेचर 50 डिग्री सेल्सियस के पार चला जाता है। ऐसे में न केवल आम जनजीवन अस्त व्यस्त हो जाता है, बल्कि वायु प्रदूषण भी बढ़ जाता है। इस समस्या से राहत दिलाने में कृत्रिम बारिश सहायक हो सकती है। इसी तरह बाढ़ और सूखे की आशंका को खत्म करने में भी इससे मदद मिल सकती है। कृत्रिम बारिश कराने के लिए पहली बार cloudseeding का काम 1946 में अमेरिका में किया गया। भारत के भी कई राज्यों में कृत्रिम बारिश कराई जा चुकी है। तमिलनाडु सरकार ने ईयर 1983, 84, 87 और 93, 94 में भी इस पर काम किया।
इसी तरह कर्नाटक सरकार ने 2003-2004 में कृत्रिम बारिश कराई। इसके अलावा तेलंगाना और आंध्र प्रदेश सरकार ने इस पर काम किया। आईआईटी कानपुर में भी cloudseeding पर शोध चल रहा है। इसके लिए एचएएल विमान उपलब्ध कराता है। कृत्रिम बारिश के भविष्य को लेकर वैज्ञानिकों से लेकर आम लोगों तक राय अलग-अलग है। ग्लोबल वार्मिंग के कारण कहीं बाढ़ तो कहीं अधिक सूखे से निपटने के लिहाज से कुछ वैज्ञानिक इसे एक हथियार के रूप में देख रहे हैं, तो कई वैज्ञानिक इसके दुष्परिणाम को लेकर आशंकित है। Dubai ने cloudseeding के लिए जिस तकनीक का इस्तेमाल किया है, उससे भारत जैसे कृषि प्रधान देशों में भी उम्मीद जगी है। कृत्रिम बारिश को लेकर शोध अभी शुरुआती दौर में है, लेकिन इसके दुष्प्रभाव को लेकर तरह-तरह की आशंकाएं जताई जा रही है। वैज्ञानिकों के मुताबिक कृत्रिम बारिश कराने के लिए cloudseeding करके पर्यावरण के साथ छेड़छाड़ करना ठीक नहीं है। इससे न केवल पारिस्थितिकीय विषमता पैदा होगी, बल्कि महासागरों का जल अधिक एसिडिक हो सकता है। इसके अलावा ओजोन स्तर में कमी और कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा में बढ़ोतरी होने का खतरा जताया गया है।
चलो जल्द ही मिलते हैं नए वीडियो के साथ Global Encyclopedia में।